नमस्कार, मैं हूं ट्विंकल और आप देख रहे हैं Nation Bharat. भारतीय टीम ने तीसरे t20 मुकाबले में न्यूजीलैंड को सुपर ओवर में हराकर 5 मैचों की सीरीज में 3-0 की अजेय बढ़त हासिल कर ली। ये पहला मौका है जब भारतीय क्रिकेट टीम ने न्यूजीलैंड में t20 series अपने नाम की है। अब टीम इंडिया शुक्रवार यानी 31 जनवरी को वेलिंगटन में होने वाले चौथे t20 में मेजबान टीम का सामना करेगी। आपको बताते चले कि हैमिल्टन में खेले गए तीसरे t20 मुकाबले में भारतीय टीम की जीत के हीरो रोहित शर्मा रहे, जिन्होंने न केवल निर्धारित ओवरों में 40 गेंदों पर 65 रनों की ताबड़तोड़ पारी खेली, बल्कि सुपर ओवर में भी आखिरी 2 गेंदों पर 2 छक्के जड़कर टीम इंडिया को हैरत अंगेज जीत दिलाई। सुपर ओवर में जीत के लिए भारत को 18 रन की दरकार थी, जिनमें से रोहित के बल्ले से 15 रन निकले। इसके साथ ही भारत की वनडे और t20 team के उप कप्तान रोहित शर्मा पिछले साल से ही शानदार फॉर्म में चल रहे हैं। सुपर ओवर में उनके असाधारण प्रदर्शन के बाद क्रिकेट जगत ने जमकर उनकी तारीफ की। इसके साथ ही आपको बताते चले कि टीम इंडिया के पूर्व विस्फोटक ओपनर वीरेंद्र सहवाग ने भी अपने ही अंदाज में रोहित शर्मा की सराहना की। उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा, ऐसा लगता है अपुनिच भगवान है। जिस तरह रोहित शर्मा ने असंभव लक्ष्य को संभव कर दिखाया, ये लाइनें उन पर बिल्कुल फिट बैठती हैं। मगर 4 गेंदों में 2 रनों का बचाव करना भी असाधारण काम है, जो मोहम्मद शमी ने किया। यादगार जीत है ये। आपको बता दें कि सिर्फ वीरेंद्र सहवाग ही नहीं, भारतीय टीम के पूर्व ओपनर क्रिस श्रीकांत, युवराज सिंह ने भी रोहित की तारीफ में कसर नहीं छोड़ी। श्रीकांत ने कहा, क्या शानदार मैच था। रोहित शर्मा ने सनसनीखेज बल्लेबाजी कर टीम इंडिया को विजयी मंजिल तक पहुंचाया। आखिरी 2 गेंदों पर 2 छक्के जड़ना अविश्वसनीय बल्लेबाजी है। वहीं युवराज ने कहा, भाई आप शानदार हैं। वहीं रविचंद्रन अश्विनी ने भी सोशल मीडिया पर अपनी टिप्पणी की। उन्होंने कहा कि ये क्रिकेट का बेहतरीन मुकाबला था। रोहित शर्मा ने धैर्यपूर्वक बल्लेबाजी कर टीम को सुपर ओवर में जीत दिलाई। आपको बताते चले कि हैमिल्टन में खेले गए तीसरे t20 में सुपर ओवर में टीम इंडिया की हैरत अंगेज जीत के बाद पूर्व दिग्गज बल्लेबाज वीवीएस लक्ष्मण भी रोहित शर्मा की तारीफ करने में पीछे नहीं रहे। उन्होंने कहा, ये बेहतरीन जीत है। निर्धारित ओवरों में मोहम्मद शमी ने 4 गेंदों में 2 रनों का बचाव कर असाधारण काम किया। उसके बाद रोहित शर्मा ने दिखाया कि क्यों उन्हें दुनिया के सबसे खतरनाक बल्लेबाजों में गिना जाता है। ये मैच लंबे समय तक याद रखा जाएगा। ऐसी तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। हमारे चैनल Nation Bharat को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।